दूसरो अच बावा और सोन दोनों गुली बुली के घर पर आए हुए हैं सोन जोर से चिला कर बोलता है जल्दी आओ गुली बुली नहीं तो बावा गुस्सा हो जाएंगे तो पता है न ये बावा कैसे कमरे में बंद करके मारते हैं सोन की बाद सुनकर बावा काफी तो गुस्सा हो जाते हैं और वो अपना गुस्सा सोन पर ही उतार देते हैं थोड़ी दिर बाद गुली बुली बाहर आते हैं अरे कौन भौकरा ये बत्तमीज गुल्ली बोलता है सोन से सोन ये कौन सा फैसन तुमने किया है सोन बोलता है तुम नहीं समयोगे गुल्ली ये सब बावा का दिया हुआ फैसन है बुल्ली बोलता है कौन सी बावा जो आपने इतनी जल्दे में को तयार होने के लिए बोला और हम लोग कहां जाने वाले हैं बावा बोलते हैं हम लोग एक आइलेंड पर जाने वाले हैं सुना है कि वहाँ पर बहुत सारे खाजाने हैं गुली बोलता है देर किस बात की सारे लोग गाली पर बैठ जाते हैं और निकल जाते हैं खाजाने के तलास में बावा बोलते हैं तुम लोग उस आइनेंड पर समाल के रहा ना मैंने सुना एक उस खाजाने के रक्षा करने के लिए बहुत सारे जोमिस और ममी है सोन बोलता आप टेंशन मत लीचे बावा हमने पहले भी जोमिस और ममी का सामना किया है बावा बोलते हैं वही सुच करते हम लोग जा रहे हैं थोड़ी है दिर में वो सब समंदर के किनारे पहुच जाते हैं गुली बोलता लेकिन बावा हम लोग इस समंदर को पार करेंगे कैसे बावा बोलते हैं देखो मेरी सक्तियां बावा पनी सक्तियों से वहाँ पर एक नाव ले आते हैं सारे लोग उस नाव में सवार हो जाते हैं और निकल जाते हैं खाजाने की तलास में सोन बोलता मुझे पूर जगा डर लग रहा है गुली बोलता डर लेकी क्या है बात जब बावा लंगोती लाले हमारे सारोडी ही धीर में सारे लोग आईलिंड की किनारे पर पोच जाते हैं बावा बोलते हैं अगर तुम लोग को कुछ भी करना है तुँ यहीं पर कर लू क्योंकि अगर वहां जाने के बाद तुम लोग ने खुश्ठास किया यहाँ पर आने वाला आज तक कोई भी वापस लोटके नहीं गया है आगे जाने के बाद वो लोग देखते हैं कि बहुत सारी इंसानों की हड्डिया पड़ी हुई है बुल्ली हड्डियों को देखकर बोलता है बावा मुझे तो लग रहा है कि हम लोग का भविस्ती है बाव लोग वहाँ से आगे बढ़ जाते हैं तभी उन लोगों को कुछ आवास सुराएं देती है सारे लोग छिप करके देखने लगते हैं अरी ये क्या ये सारे जो जॉम्बिस हैं बावा बोलते ये ही लोग है जो खाजाने के रक्षा करते है लेकिन आखिर कार ये लोग जा का से बचँ बीक पीडे की पीशे चले जाते हैं गुली बोलता है आखिर का रूड़ पीडे की पीशे जाकर करक्या रहे होंगी सौन बोलता मुझे बहुट दर लग रहे हैं दूर बावा आपको करो सारे लोग कुछ ऐसा देखते हैं जिसे देखके उन सभी की आके फटी की फटी रह जाती है सारे लोग देखते हैं कि जॉम्मी सारे जाकर एक ताबूत के बंगल में खाड़े हो जाती है तब इस ताबूत का धकन खुल जाता है और उसके अंदर से एक ममी निकलती है बावा बोलते हैं बस इसी की कमी थी लोग अब वो भी पूरी हो गई वो जॉम्मीश निकलते हैं साथ ही उन जॉम्मीश को पटक-पटक के मारने लगती है वो ममी बोलती है तुम लोग कर रहते हुए भी हमारे खाजाने पे कैसी ने गंदी नेचर टाल दी है और तुम लोग को तो पताहिए कि हम लोग के खाजाने में नेचर डालने वाले कि हम लोग क्या हाल करते हैं ममी के बाते सुनकर गुली-बुली-सो-न अर भावा को खूजने लगते हैं और उनिरिसे दू जोंबीश उन चारुक तरप आने लगते क्या ये क्या ये चारु कहां चले गए और ये सबीठों पेड़ के ऊपर चाड़े हुए तभी उसमें से वावा एक जॉबिस में चलाद लगा देते हैं और एक जॉबिस को ह Usually धेर कर देते हैं और वो दूसरा जॉंबिस बावा का गर्दन पकड़ लेता है और फिर सौन भी उस जॉंबिस का सर फोड़ देता है और चारों वहाँ से दूर भाग जाते हैं चारों लोगों को भागते भागते गुफा दिखता है चार लोग उस कुफा के अंदर चले जाते हैं गुल्ली बोलता है बुट्टे तुमने हम लोगों को कहा फासा दिया बुल्ली बोलता है इस बुट्टे के कारण अभी हम लोग मरते मरते बचे हैं मारो मारो यही है वो कुली दरिदा मारो बावा बोलते है रुको जरा, सबर गरो गुली रोने लगता है और बोलता है इस बुड़े नी मेरी जिनी की बरबाद कर दी अभी ते तो मेरी साधी भी नहीं हुई है एक बार सौन फिर से बोलता है मारो, मारो, यही वो खुनी दरिदा, मारो सौन कितना बोलते ही बावा सौन को पागल कुट्टे की तरह मारने लगते ही काहे लगे मारो भिया, जोर भी जिनी, काहे लगे मारो भिया बावा कैसा भ्यंगा रूप दीखी गुली बुली सौन तीनों काफी जर डर जाती ही और तीनों तब से चुपी रहते है बावा एक नकसा निकालते ही और बावा बोलते ही ये दिखो, इस नकसे में खाजाने के पास जाने का रास्ता है गुली बोलता लेकिन इतने बुरे जंगल में अमलों को खाजाने मिलेगा कहा बावा बोलते ही, इस जंगल में बहुत बला डबलू है उसी डबलो के नीचे खा जाना है सोन बोलता तो दिर किस बाद की बाबा जल्दी से में लोगो डबलो को खोजना होगा एक बर फिर से वो चारोस गुफा से निकल जाते हैं खा जाने के खोज करने के लिए तभी बाबा को हारट नीच आ जाता है गुली बोलता है यह क्या बाबा को क्या हो गया सोन बोलता है मुझे लगता है कि बाबा को मिरी का दोला पड़ा हुआ है इसे जल्दी से चपल सुखना होगा बुली बोलता है नहीं मुझे लगता है कि यह बुड़ा आखरी सासे गिन रहा है तो क्या करना चाहिए इस बुड़े का यहीं पर अंतिम संस्कार कर दो क्या गुली बोलता है लेकिन मुझे बहुत ज़िए दर लग रहा है अगर ये बुड़ा मर जाएगा तो हम लोग को बचाएगा कौन तब ही बुड़े वहाँ पर तीक डंडा उठाता है और बावा को जूर जूर से मारने लगता है अब बुड़े जल्दी उठाएगा इतना उखाने के बाद भी बावा नहीं उठते है लगता है कि बावा का खेल खतम हो गया है तब ही वहाँ पर जॉम्मीस की आवाजाने गुल्ली बुली सोन काफी जटर जाती है और हो इधर उधर देखने लगती है सोन बोलता है वहाँ पर तेक जॉम्मीस इधरी आ रहा है गुल्ली बोलता है बावा को यहां से हटाओ नहीं तो जॉम्मीस बावा को खा जाएगा बुल्ली बावा को उठाता है और जाडियों प्षीप देता है गुली पुली और सोन वहां पसे छीप जाते एक पेड के पीछे वो जॉमिस आता है और जाड़ीों के पाश जाकर इधर उजर देखने लगता है गुली बूलता है मुझे जो लगता है कि इस बुटे को जॉमिस खा जाएगा सोन बोलता उस बुटे को बचाना होगा सोन वहाँ में पढ़ा एक पथर उठा लेता है और उस जोमिस को फिक के मारता है उस जोमिस को पथर लगती है वो जूर जूर से चिल लाने लगता है और गुली बुली सोन को दोड़ा देता है तब ये गुली बुली और सोन को आगे से भी जोमिस घेर लेते हैं गुली बुली से बूलता है अब हमें क्या करना चाहिए बुली सोन बोलता है करना क्या होगा बस अब मौत का इमतिजार करो बुली बुलता मैं मरना नहीं चाहता अभी तक तो मेरी साधी भी नहीं होई है। उसमें से एक जॉमिस बोलता है, मरने के लिए तैयार हो जाओ। गुल्ली बोलता हमें मारने वालास तक कोई पैदा नहीं हुआ। और तू मुझे मारेगा में नाली के कीडे। वो जॉमिस बोलता आ, लड़कर देख ली, कोई नाली का किडात में पता चल जाएगा। गुल्ली बोलता मैंने तो मजा किया था, ये तो सीरियस ले लिया। और फिरो जॉमिस गुल्ली के तरफ दोड़ लगा देता है। लेकिन बुल्ली के चीहरे में डर साफ साफ दीकरा है। वो जॉमिस आता है और गुल्ली के पटक-पटक के मारने लगता है। बुल्ली और सौन, गुल्ली के मौत का तमासा मजे से देखी रहे होते हैं, तभी उसमें से इक दो जॉमिस आते हैं। और वो दो लोगे में पटक-पटक के मारने लगते हैं। तभी वहाँ पर ममी आ जाती है, वो बोलती है रूख जाओ। और फिर गुल्ली दोड़कर जाता है और ममी के पैर पकड़ लेता है। गुल्ली बोलता है। गुल्ली हाँ जोड़के ममी से बोलता है। थेंक्यो भाईया, आप एतने दिर से कहा थी। इन सभी ने मुझे बहुत मारा। ममी बोलती है। इन सभी को तुम्हें तलपा तलपा के मारूँगी। गुल्ली बोलता है। चीटिंग करता है तू। इन सभी को लेकर चलो अपने अड़े पर। सारे जॉंबिस उन सभी को ममी के अड़े पर लेकर चले जाते हैं। सारे जॉंबिस गुल्ली बोली और सोन को रस्यों से बांद देते हैं। और इधर भंडारी के तयारी भी चालू है। कुछ जॉंबिस तो सराप पेकर पूरे टून है। मार के महुआ बन जाते हैं नी रहुआ। तोड़ा मारा मा के फोड़ा है। और इधरी जॉंबिस माइक लेकर खाड़ा हो जाता है। लगता है कि गाने बजाने के भी प्रोग्राम सेट है। सारे भाईयों और बहनों, सारे लोग अपने कान के परदे फाल कर सुनो। जो कोई जिप्ट लेकी आया है केवन वहीं यहां रहेगा। बागी सम यहां से भगने। और आप लोग आए हैं तो कुछ खा के ही जाना है। कम से कमे को तगड़ी चवाना है। अरे यह भी कुछ कहने वाली बात है भया। है आप लोग के खिदमत में गाना। सारे जोंबिस इस बेसूरे जोंबिस का गाना सुनकर नाचने लगते हैं। जों बोलता है। मुझे जाने दूहों ममी बोलती है। तुम लग का तुमेने अच्छा इंतिजाम किया हुआ है। तो रावो काका कहा है कम तुहिया। एक जोंबिस ममी के पास जाता है। हाव या बोलिए क्या खाना है आपको। ममी बोलती है क्या क्या तुम बना सकती हूँ इस मोटे का तुम्हें हांडी बिर्यानी बनाऊंगा और इस छोटे का तुम्हें कीमा बिर्यानी बनाऊंगा और इस बीच वाने का तुम्हें तक सोचा नहीं है तुम लोग सोच कर बताओ मनी बोलती है पहले जो तुम इस छोटे का कीवा मिर्यानी बनाओ वो जॉम्बी बोलता है ठीक है सरदार और फिर एक जॉम्बी साता है और सोन को घचीट के जमीन पर पठक देता है और एक बड़ा सा तलवार लेकर आता है सोन रोनी लगता है और फिर वो जॉम्बी सान का करदन काटने के लिए तयार हो जाता है और बावा पता नहीं कहा है रुप जाओ अरे ये क्या बावा तो हमारे आठ चुके है बुल्ली बोलता है इन कुत्तों को चुन-चुन के मारो उसमें से एक जॉम्बीस की कुछ सरीर में जादी घुजली होई ये लागखाने की अरे हमारे खाने में एक हो मीनी होँ गिया बुर्ग मसल्लम गुल्ली बावा से बूलता है बावा इसकी कुजली मिठा दो और फिर वो जॉम्बिस तलवार फिक के बावा के तरफ मारता है और फिर वो जॉम्बिस बावा के तरफ दोड़ लगा देता है और बावा भी जॉम्बिस के तरफ दोड़ लगा देते हैं और फिर ता बावा तो य verbess खूससे में उस कसरील की सारी हटिया तोर देते हैं तब wygląda देता है और यह जमभीश कर्मी कि खतम हुआ और फिर यह सब देखी मैं को वे nouveau जया गुसा आता है है ममी हावा कि वही पर मौत हो जाती है बावा के इसी हाल देख की गुली बुली सोन की बीच में तो मातम बसर जाता है ममी जॉम्बी को बूलती है इन तीनों को भी खेल जल्दी से जल्दी खतम करो तभी एक जॉम्बी तलवार लेकी गुली के तरफ बढ़ने लगता है और तभी बावा की आत्मा गुली के शरीर में चला जाता है गुली रसी को तोड़ देता है और जोर जोर से चिल्लाने लगता है और तभी गुली एक जॉम्बी इसको मारता है और फिर गुली भी हावा में जाजू से तलवार लाता है और एक जोम्बी इसका सर काट देता है गुली कैसा भ्यानक रूप देखकी सारे जोम्बी से भागने लगते है और ममी अकेली पढ़ जाती है ममी दोड़कर गुली के तर बढ़ती है गुली का सरीर भावा से नहीं लग पा रहा है इसलिए भावा का हक्मा एक बर फिर से भावा के अंदर चला जाता है और फिर भावा उठकर खड़े हो जाती है तुम्हारा दियान की धर है लंगोदी लाल इधर है भावा बोलते हैं तुमें कोई नहीं बचा सकता मेरे हादों से मरने के लिए तयार हो जाओ सोन जोर से चिला कर बोलता है भावा इसे खुपता बना कर मारो अरे यह क्या ममी ने तो बावा को बहुत मारा है जिससे की बावा के यह काक काला भी हो गया बुल्ली बोलता है बावा में पहले वाला बात नहीं है सोन बोलता है क्या बावा आप किसी से भी पिठा जाते हैं कोई भी आपको मार के चपल से चपल याद देता है यही दिनों देखे लिए आपको में इतना बड़ा किये हैं। सौन के इसी बाते सुनकर बावा के आखे लाल ले जाती है। और बावा के स्ट्रीम मुख चालू हो जाता। ममी बोलता तुमने लाल लाला के देखे मुझे बहुत जाता डर लग रहा। तुम सांत हो जाओ, ये लोग खाजाने। इसी खाजाने के बावा जोर जोर से हसने लगते हैं। मैं भी देखता हूँ, तुम क्या कर सकते हूँ। बावा जोर से चिल लाते हैं। जिससे के ममी की सारी चमरी हो जाती है और ममी भी खातम हो जाती है। दूस्तों आपको यह स्टूरी कैसा लगा। तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नएे तो चैनल को सबस्क्राब करना मत गूलिएगा। और यह है कुछ साउट आउट जिन्हों ने मारे पिछले वीडियो में कमेंट किया था अगर आप भी चाहते हैं कि मैं कुछ साउट आउट दो थे इस वीडियो के नीचे का अच्छा से कमेंट जरू कर दे तब दक के लिए बाए बाए